Hello guys, welcome back to my new video. में बात करने वाले हैं हम बैंक निफ्टी के बारे में कि बैंक निफ्टी में कल का हमारा क्या प्लान रहना चाहिए। वैसे तो मैं आप लोग को टेलीग्राम पर ट्रेड बता ही देता हूं बैंक निफ्टी की, जहां पर आप अच्छी अच्छी सौ सौ पॉइंट की स्कैल्पिंग कर लेते हैं। जो लोग नए हैं उनको बताऊंगा, अभी दो मिनट दो, थोड़ा सा सुनो। एंड जो लोग पुराने हैं उनको पता ही है भाई कि भैया आराम से आप लोग अच्छा पैसा बना सकते हो अगर थोड़ा सा दिमाग यूज़ करो। नए लोग को भी समझ में आ जाएगा। तो उसके लिए हम जाएंगे जल्दी से टेलीग्राम के ऊपर और समझाते हैं। सो गाइज, ये अपना टेलीग्राम ग्रुप है, आप लोगों के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है। आप चाहिए इधर ज्वाइन करिए, because यहाँ पर आपको बैंक निफ्टी की स्कैल्पिंग मिल जाती है। आप बोलोगे ये क्या है, तो मैं दिखाना चाहता हूँ ये हमारे पिछले दो से तीन दिन का हमारे मेंबर्स का प्रॉफिट है, जो वो ट्रेड करते हैं वो मैं इधर अपडेट करता हूँ आप लोग को दिखाने के लिए, समझाने के लिए कि पैसा बनता है लेकिन वो रूल्स पर बनता है। यहाँ पर हमारे मेंबर्स के कुछ मैसेजेस भी आप देख सकते हो जिससे आपको ट्रस्ट हो। बाकी मैं आपको ट्रेड दिखा देता हूँ, मैंने फ्राइडे को क्या ट्रेड दी थी, एंड आप सेम चीज़ रोजाना जाके चेकआउट कर सकते हो पुराने मैसेजेस में कि मैं सुबह नौ से दस के बीच में आप लोग को क्या ट्रेड देता हूँ। अगर हम यहाँ पर बात करें लास्ट फ्राइडे की, तो यहाँ पर मैंने एक स्कैल्पिंग दिया था आपको सत्तर पॉइंट का forty five thousand one sixty के ऊपर, यानी कि जब हमारा बैंक निफ्टी ने forty five thousand one sixty का लेवल क्रॉस किया उसके बाद आपको बाय में जाना था, जिधर आपका सत्तर पॉइंट का स्कैल्प बना। एंड अगेन मैंने आपको स्कैल्पिंग दिया था दस बज के पाँच मिनट पे forty five thousand two fifty के ऊपर, जो कि एग्जैक्टली चार मिनट के अंदर एक्टिवेट हुआ एंड यहाँ से सौ पॉइंट का मूवमेंट आपको देखने को मिला। आप जाइए और चेकआउट करिए, पिन कमेंट चेक कर सकते हो जिधर आपको आफ्टर वन पी एम trade देखने को मिल जाएगी और उनका इंपैक्ट यानी कि वो कितनी बड़ी या छोटी बनी ये भी आप चेकआउट कर सकते हो। मैं सब कुछ यार डिटेल में आप लोगों के सामने रखता हूँ। सामने रखने का रीज़न ये है सो that आप लोगों के सामने ये चीज़ क्लियर है कि जो मैं बता रहा हूँ वो सही है। एंड देखो, मार्केट में पैसा बनेगा, पैसा नहीं बनेगा, लेकिन जब पैसा बनेगा उस पैसे को कैसे कैप्चर करके बाहर निकलना है वो इंपॉर्टेंट है। लॉस तो यहाँ सब कर रहे हैं, लेकिन प्रॉफिट बनाना और उस प्रॉफिट को घर ले जाना वो सबसे बड़ा आपका टास्क है। तो इस वीडियो में बात करेंगे बैंक निफ्टी के बारे में। वैसे मैं आपको ट्रेड दूंगा, बट आपको भी एक व्यू मिलना चाहिए, एक आइडिया होना चाहिए कि क्या हो सकता है, तो आप किस तरीके से अपनी प्लानिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर नहीं बताऊंगा, पहले मैं बताऊंगा आपको क्लीन चार्ट पे और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा अपना रफ चार्ट पे। ठीक है, एक सेकंड दो, यहाँ पे इसको बड़ा करने दो। चलिए, ये है हमारा साफ सुथरा चार्ट। अब इसमें आपको मैं समझाता हूँ फिब रिट्रेसमेंट लगा के कि मार्केट के लिए क्या इंपॉर्टेंट है और क्या नहीं है। तो हमारा फर्स्ट टाइम फॉल आया था कहीं यहाँ से, जो कि आप देख सकते हो, अपने हमने हाई को और लो को मार्क कर दिया। ओके, ये चीज़ आपको भी अपने चार्ट में करनी है, सीखना है तो करना है, सिर्फ देख के काम नहीं चलेगा। ओके, अब इंपॉर्टेंट क्या है, इसके अकॉर्डिंग जो आपको लेवल नज़र आ रहा है ना, वो लेवल को ध्यान रखिए। 45,880 का एक इंपॉर्टेंट लेवल है, ठीक है। दूसरा फेवरेट रिट्रेसमेंट हम लगाएंगे रिसेंट, जहां से मार्केट में ब्रेकडाउन आया, ठीक है। I hope समझ में आ गया, ठीक है। ये दो फेवरेट रिट्रेसमेंट लग गए एंड दो हमारे पास 50% के लेवल आ चुके हैं। अब क्या करना है हमें, अब एक लेना है स्क्रीनशॉट और इस पे करना है डिस्कशन आपको समझाने के लिए, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट हमारे लिए है कुछ लेवल्स। बैंक निफ्टी थोड़ा सा स्ट्रांग है, ठीक है, इस बात पे आप नज़र रखें। ओके, सो अगर आप यहाँ से और यहाँ तक का जो हमने रिट्रेसमेंट दिया है, लिया है, अगर इसकी बात करें तो 45,670 के अराउंड हमारा 50% का लेवल निकल के आता है, जो कि मार्केट ने क्रॉस कर दिया है, उसके ऊपर क्लोजिंग मिल चुकी है, जो कि बढ़िया बात है। लेकिन ऑन the other hand अगर हम थोड़ा सा पीछे जाएं और उस फॉल को नज़र डालें तो उसका 50% का लेवल आता है 45,900 के अराउंड। हम कहाँ पर हैं? 45,700 के अराउंड। तो पहली चीज़ जो मुझे समझ में आती है कि यहाँ से अगर मंडे का मूवमेंट होता है, मान लीजिए अगर हम फ्लैट ओपनिंग देते हैं, ये उस कंडीशन की बात कर रहा हूँ मैं, अगर डायरेक्ट 45,900 खुल जाएगा तो मैं ये बात नहीं कर रहा हूँ। अगर हम यहीं कहीं ओपन होते हैं तो आपका पहला टारगेट है 45,900, यानी कि हमारा मार्केट पहले इन लेवल्स तक जाएगा, ठीक है। दूसरा एक और क्रूशियल लेवल कौन सा है हमारे लिए, जो भी मैं बता रहा हूँ ना इसको मार्क कर लेना। दूसरा इंपॉर्टेंट लेवल है हमारे लिए 46,000 का, जो कि ऑब्वियसली इस फिब रिट्रेसमेंट के अकॉर्डिंग नहीं है, बट ये एक राउंड लेवल है, ठीक है। राउंड लेवल बहुत ज़्यादा काम आते हैं, जिसमें देखो फॉल फॉल फॉल, ठीक है। तो राउंड लेवल जब तक हमारा नहीं निकलेगा, यानी कि अगर हम यहां से बात करें तो पहला टारगेट 45,900 जो कि 200 पॉइंट का है, दूसरा टारगेट 46,000 जो कि वहां से 100 पॉइंट का है। Then हमको वेट करना है वहां पर कुछ अच्छा कंसोलिडेशन फिर ब्रेकआउट होने का अपसाइड के लिए। Then 46,100 के ऊपर अगेन हमें एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलेगी और फिर हमारा मार्केट ट्राई करेगा 46,400 से 600 वाली रेंज में जाने का, ठीक है। ये हमारा अपसाइड का प्लान है। बट अगर ये सिनेरियो नहीं होता है तो हम क्या करेंगे, तो हम वेट करेंगे नीचे निकलने का। नीचे मार्केट कब निकलेगा, 45,520 के अराउंड, ठीक है। जो हमारा ये जो छोटा वाला फिब रिट्रेसमेंट आपको देखने को मिल रहा है, एक सेकंड तो बताता हूं, एक सेकंड एक सेकंड, ये वाला जो एरिया है ना, ये वाला हमारे मार्केट को इसके नीचे आने दो। अब यहाँ नीचे आएगा तो आपको दो पैटर्न देखने को मिलेंगे।
एम पैटर्न भी बन जाएगा, 50% का ब्रेकडाउन भी हो जाएगा, सही है। और कंफर्मेशन क्या मिलेगा, ये जो 50% है हमारा, इससे मार्केट रिजेक्शन ले लेगा। तो हमारे पास 2 से 3 कंफर्मेशन होंगे पुट साइड में जाने के लिए, लेकिन कब, जब हमारा मार्केट 45,500 के नीचे चला जाएगा, ठीक है। ये 50% का लेवल है, इसके नीचे जाना चाहिए मार्केट, तब हमारा मार्केट अच्छा खासा डाउन साइड में फॉल करेगा, जिसके टारगेट आप ले सकते हो एटलीस्ट पहला 150 पॉइंट का टारगेट और उसके बाद 200 पॉइंट का टारगेट, और फिर अल्टीमेटली 45,000 तक हमारा मार्केट अगेन आएगा। अगर हम 45 के नीचे निकलते हैं तो और बढ़िया रहेगा, वो फिर मोमेंटम के साथ आप आगे को कैप्चर कर पाओगे। समझ आ गए अपसाइड और डाउन साइड के लिए। अब आ जाते हैं हम अपने मेहनत वाले चार्ट के ऊपर। सो, अगर यहाँ पर देखोगे तो मैंने आप लोग को एवरी डे एक अच्छे अच्छे स्कैल्प पकड़वा के दिए हैं, ठीक है। आगे भी दूंगा, not a big deal, but आपको वहाँ पर बाय करना पड़ेगा, तभी आप वहाँ पे एक अच्छा स्कैल्प बना सकते हो, 100-100 पॉइंट का, 70-70 पॉइंट का, 80-80 पॉइंट का। यहाँ पर हमको क्या देखने को मिला है, यहाँ पर हमको एक पैटर्न देखने को मिला है। इस पैटर्न का नाम क्या है ज़रा मुझे बताइए आप लोग कमेंट सेक्शन में, ठीक है। जिसको मान लीजिए बहुत जल्दी है ट्रेड करने की, तो वो क्या करेगा, 5 मिनट के चार्ट के ऊपर 45,700 के ऊपर ट्रेड प्लान करेगा कॉल साइड में, ठीक है। डाउन साइड के लिए यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एक ट्रेंड लाइन आ रही है, ठीक है, जिस पे मार्केट बार बार सपोर्ट ले रहा है। अगर मार्केट नीचे आता है फॉर एनी केस तो आपको क्या करना है, ये वाला जो सपोर्ट एरिया है यानी कि 45,600, इसको मार्केट निकाले, ट्रेंड लाइन को निकाले, उसके बाद प्राइस एक्शन बनेगा, then आपको 100-200 पॉइंट का यहाँ पर स्कैल्प मिलेगा डाउन साइड के लिए। ध्यान रखना 45,300 तक का आपको स्कैल्प देखने को मिल सकता है, ठीक है। दूसरा, अगर हम वहां पर भी नहीं टिकते हैं तो फिर हम 45,000 आएंगे, और अगर वहां पर भी नहीं टिकते, 45,000 नहीं, 45,000 से लेकर 44,900, ये आप एक रेंज पकड़ के चलो, मार्केट कहीं से भी घूम सकता है, क्योंकि जब मार्केट तेजी से गिरता है, तेजी से बढ़ता है, तो 50-100 पॉइंट ऊपर नीचे ऐसे ही कर देता है विदाउट प्राइस एक्शन। ओके, तो I hope आप लोग को समझ आ गया है, बहुत बेहतरीन तरीके से आपको समझा दिया है कल का प्लान क्या होना चाहिए। निफ्टी का भी वीडियो मैंने बना दिया है तो वो भी आप ज़रूर देख लें एंड समझ लें। अगर NIFTY 50 में काम करते हो या बैंक निफ्टी में काम करते हो, आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट है मार्केट से पैसा बनाओ, इंपॉर्टेंट है लॉस कम से कम करो, इंपॉर्टेंट है सही टाइम पे ट्रेड करो। बाकी वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, टेलीग्राम को ज्वाइन करो, ये आपके लिए फॉर श्योर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कमेंट सेक्शन में कुछ पूछना है तो मेरे से पूछ सकते हो। Thank you so much. मिलते हैं कल सुबह प्री मार्केट वीडियो के साथ एंड then 9 बजे मिलेंगे टेलीग्राम के ऊपर लाइव। Thank you.